दिशाओं का ज्ञान यानी कि वास्तुशास्त्र। वास्तुशास्त्र से ही हमें ये जानकारी मिल पाती है कि किस चीज़ को कहाँ रखना चाहिए, किस दिशा में रखना चाहिए। लेकिन क्या आप जानते हैं आपके संतान सुख के पीछे भी vastu dosh अटकलें लगाते हैं? जी हाँ, कई बार इन vastu dosh की वजह से हमें माँ बनने से वंचित रह जाते हैं। आपको बता दें, वास्तुशास्त्र की संतान के जन्म में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अगर शादी के कुछ वर्ष हो गए हैं और चाहकर भी संतान सुख नहीं मिल पा रहा है तो इसके लिए शारीरिक चिकित्सा के साथ साथ अगर घर का वास्तु भी नियमानुसार कराया जाए तो संतान सुख की प्राप्ति में ये सहायक होता है। बताएं तो वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की अलग अलग दिशाओं से प्राप्त ऊर्जा क्षेत्रों से निर्धारित होते हैं। अगर घर के ऊर्जा क्षेत्र प्रकृति की ऊर्जा क्षेत्र के सामंजस्य में होते हैं तो जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। पर अगर कुछ ऊर्जा क्षेत्र प्राकृतिक ऊर्जा क्षेत्र के विरोध में होते हैं तो जीवन के उस क्षेत्र में अवरोध उत्पन्न होते हैं जिनके वो कारक हैं। ये ऊर्जा क्षेत्र मानव जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को प्रभावित करते हैं, जैसे कि धन की स्थिति, स्वास्थ्य, आपसी संबंध, व्यवसाय, संतान आदि। लेकिन आज की इस रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे वास्तु के उन सिद्धांतों के बारे में जो संतान प्राप्ति में सहायक होते हैं। बता दें, घर के ईशान कोण यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में कोई भी vastu dosh जैसी भारी निर्माण, ईशान कोण को कटा होना या ऊंचा होना, सीढ़ियां, टॉयलेट आदि का होना संतान सुख में रुकावट डालता है। ईशान कोण के पूरी तरह से अवरुद्ध होने पर संतान प्राप्ति में बड़ी बाधा आती है। अतः ईशान कोण में कोई भी vastu dosh है तो सर्वप्रथम दोष का उपाय करें। और घर के मुख्य द्वार की स्थिति का संतान प्राप्ति पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। घर का मुख्य द्वार पश्चिम के 20 पद या उत्तर दिशा में 27 पद या उत्तर में सोम कुबेर पद यानी कि कदम संख्या 29 में खोले जाने पर पुत्र संतान होने की संभावना प्रबल रूप से बढ़ जाती है। घर का मुख्य द्वार अगर पूर्व दिशा के दूसरे पद में खुलता हो तो कन्याएं जन्म लेती हैं।
अगर बताई गई दिशा में द्वार बनाने के लिए जगह उपलब्ध नहीं है तो योग्य वास्तुकार से एक बार ज़रूर परामर्श लें। वहीं आपको ये भी बता दें कि बाल कृष्ण की आराधना से भी संतान की प्राप्ति होती है। इसके अलावा और भी कुछ छोटी छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखें, जैसे कि पति पत्नी बाईं दिशा में सोएं। ध्यान रखें कि पत्नी का बिस्तर छत की बीम के नीचे ना हो। तो वहीं हाथी फर्टिलिटी का कारक है। जो भी दंपति संतान की प्राप्ति के लिए इच्छुक हैं उन्हें हाथी का चित्र अपने बेडरूम में लगाना चाहिए। ऐसी ही छोटी बातों का ध्यान रख आप भी संतान सुख की प्राप्ति कर सकते हैं। next9spiritual से आरती की रिपोर्ट।